कि यह सुडेंस मैं अची सुडियो में बहुत ही इंपोर्टन पैरेगरफ को बताने वाला हूं जो आप लोग थमनिल देखकर समझी गए होंगे वो क्या है फीफा वालकफ 2022 ओके यह आप लोग चानते हैं कि इस पर एक पैरेगरफ यहाँ पर मैं बताने वाला हूं बिलकुल असान लगज में विदिन 120 वर्ट्स ओके तो यह एक पैरेगरफ है अगर यह आ जाए राइटी रिपोर्ट ओन दा फीफा वालकप 2022 तो अगर यही लिख देंगे अंसर हो जाएगा क्लियर तो यहाँ पर टू इन वान है मतलब एक आंसर में दो कोसन चुपावा है मैंने अल फीफा वालकप 2022 के लिए अब सुरू करते हैं दो फीफा वालकप दे पिनकल अव ग्लोबल फुटबाल यह ग्लोबल फुटबाल है फीफा वालकप वास हैल इन कतर इन 2022 फॉम नुवेंबर 20 तो दिसंबर 18 अ टोटल ओफ 32 कंट्रीस पार्टिसिपेट इन इन इस बहुत ही में जो है 32 कंट्रीस ने पार्टिसिपेट किया था 64 मैचे अक्रोस 88 इस्टेडियम और इसमें जो है टोटल 64 मैचेस खेले गये थे अक्रोस 8 इस्टेडियम और कितने इस्टेडियम में 8 इस्टेडियम में खेला गया था with an estimated cost of over 220 विलियन डॉलर इसमें जो खर्चा किया गया था इसमें जो रूपिय लागत लगी थी मतलब जितना यहाँ पर पैसे खर्चा किया गया था इसमें 220 विलियन डॉलर इसमें दुनिया का सबसे बहुती expensive विल्लकफ रहा है इसमें जो है इसमें जो है इसमें जो है क्या हो गया था ड्रो हो गया था अल्टिमेटली अर्जंटिना इमेर्च विक्टोरियस डिवर्टिंग फ्रांस 4-2 इना पैनल्टी सुट आउट तो बीकम दे 2022 फीफा वल्लकफ चंपियन और अर्जंटिना जो है वो मैच को जीता है बाई पैनल्टी सुट आउट के हो जैसे और यह 2022 का फीफा वल्लकफ चंपियन रहा है फ्रांस एम्बापे ऐन गोल्डन बुट और फ्रांस की जो एम्बापे यह क्या है कि ऐन गोल्डन बुट गोल्डन बुट ओन केता हो फॉर है ट्रीक के वज़ैसे इन दभाइनल् सुट फाइनल् кад Oxford जो है golden ball जिता था as the best player of the tournament. The tournament was an incredible success providing fans worldwide with an unforgettable experience. और यह जो tournament है बहुती incredible success है providing fans और fans को बहुती ज़्यादा unforgettable experience दिया है. ओके यह है paragraph the FIFA World Cup 2020 के उपर यह एक report भी है. तो आप लोग question में जो आए लेख सकते हैं clear